Hi everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम इस नेटवर्क के y parameters कैलकुलेट करेंगे। तो इस टाइप के नेटवर्क्स जिन्होंने पहले देखे नहीं हैं उनको ये बहुत डिफ़िकल्ट लग रहा होगा, but it is very simple. ये एक इंटरकनेक्टेड नेटवर्क है, ओके। तो हम इसको इंटरकनेक्शन के फॉर्मूला लगा के सिंप्लीफाई करने वाले हैं, ओके। तो स्टेप वन इज़, पहले आपको आइडेंटिफाई करना है कि ये जो नेटवर्क है इसका इंटरकनेक्शन का टाइप क्या है, ओके। जैसे हमने लास्ट वीडियो में देखा था सीरीज, पैरेलल, कैस्केड। तो इस डायग्राम में दो नेटवर्क्स जोड़े गए हैं। पहले तो वो नेटवर्क्स आइडेंटिफाई कर लो। तो ये जो ब्लू वाला है वो एक नेटवर्क है, ओके, और ये जो पिंक वाला है वो दूसरा नेटवर्क है। तो इस नेटवर्क के ये जो एंड्स है वो यहाँ से ग्राउंड को जा रहे हैं, ओके, और इस नीचे वाले नेटवर्क के ऊपर कनेक्टेड है, ओके। मतलब जैसे ये N1 है और ये N2 है नीचे का, तो यहाँ देखो नीचे वाला नेटवर्क ऊपर वाले के इनपुट से कनेक्टेड है, मतलब ऐसे, ओके। तो ये क्या हो गया, ये पैरेलल कॉम्बिनेशन हो गया, ओके। ये यहाँ से ऐसे कनेक्टेड है, तो ये दोनों नेटवर्क्स पैरेलली कनेक्टेड है। दूसरा एक तरीका है कि अगर आप देखोगे तो यहाँ पे वोल्टेज जो है वो सेम है, ओके, और जो करंट है वो स्प्लिट हो रही है। यहाँ से करंट जो आ रही है तो वो दो ब्रांचेस में यहाँ पे स्प्लिट हो रही है, ओके। और ये चीज़ पैरेलल में ही होती है। पैरेलल में आपको पता है कि वोल्टेज सेम रहता है और करंट स्प्लिट होता है, ओके। तो यहाँ से ये कनेक्टेड होने के कारण यहाँ पे जो वोल्टेज है V1, वही वोल्टेज यहाँ पे आ रहा है, ओके। दोनों के अक्रॉस V1 voltage है और आउटपुट में भी सेम है, दोनों के अक्रॉस V2 voltage है, ओके। ऐसे आप देखोगे तो दोनों के अक्रॉस V2 voltage है। तो ये पक्का हो गया कि ये पैरेलल में है। तो पैरेलल इंटरकनेक्शन में Y parameters की एडिशन होती है, मतलब आप फर्स्ट नेटवर्क के Y parameters ढूंढोगे और उसको ऐड कर दोगे सेकेंड नेटवर्क के Y parameters के साथ, ओके। अगर ये नेटवर्क सीरीज में होता तो Z parameters की एडिशन होती, अगर ये कैस्केड में होता तो ABCD का मल्टीप्लिकेशन होता। So now let's start solving this network. तो अभी इसके Y parameters ढूंढने हैं, मतलब क्या, I1 और I2 के इक्वेशंस निकालने हैं in terms of V1 and V2, okay. तो पहले हम इस वाले नेटवर्क से स्टार्ट करेंगे, ये ब्लू वाले से। तो आपको एग्जाम में ऐसे एक लाइन लिखनी है कि this network can be considered as a parallel combination of two networks N1 and N2। अभी फॉर द नेटवर्क N1, अभी Y parameters निकालना सिंपल है। Y parameters के लिए हम KCL लगाते हैं, ओके। तो इस नेटवर्क में हमें I1 चाहिए और I2 चाहिए, ओके। तो अभी यहाँ पे मैं I1 dash I2 dash इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि दो नेटवर्क्स है, इसलिए I1 dash I2 dash. तो फर्स्ट पैरामीटर्स के जो Y parameters आएंगे वो होंगे Y11 dash Y22 dash ऐसे, और जो दूसरे के होंगे वो होंगे डबल डैश वाले, ओके।
तो ये सिर्फ नेमिंग कन्वेंशंस है, बाकी कुछ नहीं, तो डैश में कंफ्यूज मत होना। ओके, और यहाँ पे वी वन वी टू में मैंने डैश नहीं लगाया क्योंकि वो दोनों networks के लिए सेम है, करंट्स दोनों के लिए अलग है, इसलिए डैश लगाया। ओके, तो आई वन डैश का इक्वेशन क्या आएगा, V one upon one ohm, और यहाँ से क्या आएगा, V one minus V two upon two ohms. ये आप सिंप्लीफाई करोगे तो इनकी एडिशन आ जाएंगी three by two V one और यहाँ पे आएगा minus half V two. Okay, तो ये आ गया I one dash का इक्वेशन। अभी आई टू डैश का इक्वेशन ढूंढते हैं। अभी यहाँ से कैसे लगाओ, ये इनकमिंग करंट है equal to outgoing current V two upon zero point five और V two minus V one upon two. Okay, फिर ये हाफ यहाँ पे मैंने लिखा है माइनस हाफ वी वन और इन दोनों की एडिशन आ जाएगी five by two V two. तो I one और आई टू के दोनों के इक्वेशंस मिल गए। तो ये आ गए आपके y parameters, ये वाई वन वन, ये वाई वन टू और ये वाई टू वन और ये वाई टू टू। तो ऐसे आपको मैट्रिक्स फॉर्मेट में लिखना है। अब अभी एन टू के लिए सेम स्टेप्स करना है। अभी जो नीचे वाला network है वो मैंने लिया है, इसके जो करंट्स है वो क्या है, I one double dash I two double dash. Okay, तो अभी आप यहाँ पे कैसे लगाओगे, तो यहाँ पे अभी बीच वाला नोड है वो है वी थ्री, तो इनकमिंग करंट है I one I two, okay, और आउटगोइंग करंट है V three upon two. Okay, तो अभी इस वी थ्री को हमें हटाना है, तो इस वी थ्री की वैल्यू ढूंढ के हमें सब्सटीट्यूट करनी है। तो पहले इस वी थ्री को ढूंढते हैं। ओके, तो अभी इस इक्वेशन में आप देखोगे तो I one I to आप सब्सटीट्यूट कर सकते हो। ओके, तो I one I to कैसे निकालोगे, अभी यहाँ पे I one की वैल्यू क्या है, V one minus V three upon point five, right, क्योंकि I one is nothing but zero point five के थ्रू फ्लो होने वाला करंट। तो इस पॉइंट पे क्या है, V one, so V one minus V three upon point five is nothing but I one. तो आप इसको सिंप्लीफाई करके लिख सकते हो two V one minus two V three. उस साइड भी जीरो पॉइंट फाइव ही लगा हुआ है, तो आई टू की वैल्यू भी सेम आने वाली है, सिर्फ यहाँ पे क्या वोल्टेज है V two, so I two will be V two minus V three upon point five, तो पॉइंट फाइव को ऊपर लाओ हो जाएगा two V two minus two V three. Okay, तो I one और आई टू दोनों के वैल्यूज आ गए। तो यहाँ पे इस इक्वेशन में सिर्फ सब्सटीट्यूट कर दो, तो I one आया था two V one minus two V three और आई टू आया था two V two minus two V three. तो अभी इस वी थ्री वी थ्री को मैंने राइट हैंड साइड पे भेजा तो वो हो गए four point five V three और ये two V one two V two यहाँ पे वैसे के वैसे नीचे आ गए। ओके, अभी इस two upon four point five को मैंने फोर अपॉन नाइन बना दिया है। ओके, सो हमारा वी थ्री का इक्वेशन क्या आ गया, four upon nine V one plus four upon nine V two. अभी हम इस वी थ्री को सब्सटीट्यूट कर सकते हैं। तो हमें क्या चाहिए थे, हमें I one I to का इक्वेशन चाहिए थे जिसमें सिर्फ वी वन वी टू हो, इसमें से ये वी थ्री हटाना था। अभी हमें वी थ्री मिल गया, तो हम अभी इस इक्वेशंस में वी थ्री डाल देंगे और हमें I one I to मिल जाएंगे।
तो ये वी थ्री मैंने यहाँ पे पूरा सब्सटीट्यूट कर दिया। ये ब्रैकेट ओपन करो तो ये आ जाता है eight upon nine V two, okay, और ये हो जाता है ten upon nine V one. Similarly आपको आई टू में वी थ्री डालना है, ये यहाँ पे वी थ्री मैंने डाल दिया, सिंप्लीफाई करके वही आने वाला है। यहाँ पे वी वन की वैल्यू आ गई एट अपॉन नाइन और वी टू इन दोनों के एडिशन करके आ गया टेन अपॉन नाइन, ओके। तो आपके दूसरे नेटवर्क के y parameters ये है, ओके, ये चार, तो ये आपके एन टू के y parameters आ गए। तो आपको दोनों के y parameters मिल गए। अभी इनकी सिर्फ एडिशन करनी है, ओके। तो नेटवर्क वन से आपको y डैश मिला और नेटवर्क टू से आपको y डबल डैश मिला, तो इनकी सिर्फ अभी एडिशन करनी है। तो हर एक एलिमेंट को मैंने यहाँ पे सिर्फ ऐड कर दिया है, तो इनको आप सिर्फ कैलकुलेटर में डालोगे तो आपको ये फाइनल आंसर मिल जाएगा, ओके। तो ये आपका फाइनल आंसर है। ये जो बड़ा नेटवर्क आपने देखा था, जो आपको इम्पॉसिबल लगा था सॉल्व करने को, इसको सॉल्व करना इतना ईजी था। आपको सिर्फ पेशेंस चाहिए बस। इसके y parameters निकालो, इसके y parameters निकालो, दोनों को ऐड कर दो, ओके। अगर क्वेश्चन में z पैरामीटर पूछा है तो उस y पैरामीटर को आप z में कन्वर्ट कर सकते हो, ओके। तो आई होप आपको ये वीडियो पूरा समझा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और मेरी पूरी PLAYLIST अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। Thank you.